Hello friend, welcome to my channel. आज हम स्वास्थ्य से जुड़ी बातों में टॉन्सिल की तकलीफ़ों के बारे में बात करते हैं। टॉन्सिल की बीमारी के कारण गले में दर्द होता रहता है। टॉन्सिल के कारण गले में जलन और सूजन हो जाती है। इस बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को खाना खाने में भी काफ़ी तकलीफ़ होती है और समय पर इलाज नहीं लेने पर बुखार भी हो सकता है। हमारे गले के दोनों ओर ओवल शेप के अंग हैं, जिन्हें टॉन्सिल्स कहा जाता है। किसी प्रकार के बैक्टीरिया या इन्फेक्शन के संपर्क में आने पर इनमें सूजन आना व जलन होना शुरू हो जाती है। आमतौर पर इनका रंग हमारी जीभ जैसा ही होता है, लेकिन इन्फेक्शन होने पर यह सुर्ख लाल हो जाते हैं और इन पर सफ़ेद स्पॉट दिखाई देने लगते हैं। टॉन्सिल्स में सूजन भी आ जाती है, जिससे खाने व पीने के साथ ही सलाइवा निकलने में भी दिक्कत होने लगती है। टॉन्सिल होने के कई कारण हो सकते हैं। टॉन्सिलाइटिस की समस्या अक्सर तब होती है जब टॉन्सिल्स कमज़ोर हो जाते हैं। इसके अलावा इम्यूनिटी कमज़ोर होने पर, बहुत गर्म या स्पाइसी फूड खाने से, बहुत ठंडा खाने पर और मुंह की सही से सफाई न करने पर टॉन्सिलाइटिस हो जाता है। कई बार पेट खराब होने पर, कब्ज होने पर या प्रदूषण, धूल आदि के कारण भी टॉन्सिलाइटिस हो जाता है। टॉन्सिल होने के लक्षण जैसे गले में खराश होना, गले में दर्द के साथ बुखार आना, जबड़ों के निचले हिस्से में सूजन आना और सांसों में बदबू होना, गले में दर्द होना, खाना खाने या पानी पीने में दर्द होना, साथ ही खाने का स्वाद न मिलना या स्वाद बदला बदला लगना। टॉन्सिल के उपचार के लिए ग्रीन टी आपकी मदद कर सकती है। टॉन्सिल की समस्या से निजात पाने के लिए ग्रीन टी एक बेहतर विकल्प है। हर्बल ग्रीन टी को लौंग, काली मिर्च और अदरक के साथ उबालकर पीने से दर्द में राहत मिलती है। इससे बंद नली को भी खुलने में मदद मिलती है। इसके अलावा नींबू एक बहुत अच्छा घरेलू उपचार है जो टॉन्सिल की समस्या में आराम पहुंचाता है। गुनगुने पानी में नींबू निचोड़ें और शहद मिलाकर कुल्ला करें। इसके साथ ही चुकंदर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें संक्रमण को दूर करने का गुण होता है, इसलिए दिन में दो बार एक एक गिलास चुकंदर का जूस पीने से टॉन्सिल जल्दी ठीक होता है। चुकंदर के जूस में एक आंवला, एक टमाटर और एक नींबू भी मिला सकते हैं।
इसके अलावा सूखे अंजीर का सेवन दूध में मिलाकर करने से शरीर को शक्ति मिलती है। पानी में उबालकर अच्छी तरह से मसलकर इसका लेप गले पर लगा लें। ये गले की सूजन को कम कर दर्द से राहत पहुंचाने का काम करती है। इससे टॉन्सिल की समस्या जल्द ही जड़ से खत्म हो सकती है। इसके साथ ही दालचीनी भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। दालचीनी को पीसकर इसका बारीक पाउडर बना लें। अब इसे चुटकी भर लेते हुए रोज़ शहद के साथ इसका सेवन करें। इसमें तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही खीरे में विषैले तत्वों को शरीर से बाहर निकालने वाले गुण हैं। इस समस्या के लिए यह एक बहुत अच्छा घरेलू उपचार है। आप इसको आसानी से खा सकते हैं। साथ ही लहसुन का सेवन सेवन हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। सुबह व शाम को लहसुन के पानी से गरारा व कुल्ला करने से भी आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए सात से दस लहसुन की कलियों को छील लें, डेढ़ गिलास पानी में उबाल लें। इसे ठंडा, हल्का ठंडा कर इस्तेमाल करें। इन घरेलू उपचार के साथ गाजर भी आपकी मदद कर सकती है। इसमें बैक्टीरिया नष्ट करने की क्षमता होती है। इसके सेवन से शरीर में विटामिन ए की भी कमी पूरी होती है। टॉन्सिल को ठीक करने के लिए रोज़ गाजर का एक गिलास जूस पीना चाहिए। बेहतर परिणाम के लिए आप सुबह और शाम दोनों समय जूस पी सकते हैं। यदि समय पर टॉन्सिल के संक्रमण पर ध्यान नहीं दिया जाए तो कई तरह के रोग हो सकते हैं। कई बार डॉक्टर टॉन्सिल की स्थिति को देखते हुए उसे निकालने की सलाह देते हैं। उपचार में एंटीबायोटिक व दर्द निवारक दवाएँ दी जाती हैं। टॉन्सिल में बार बार संक्रमण चिंता की बात है। शरीर के बॉडीगार्ड टॉन्सिल शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखने में अहम रोल निभाते हैं। गले में दोनों तरफ तालू के नीचे पिंडनुमा संरचना में टॉन्सिल स्थित होते हैं, जो एक प्रकार के लिम्फाइड ऊतक हैं। टॉन्सिल में संक्रमण को टॉन्सिलाइटिस कहते हैं। इसके उपचार में एंटीबायोटिक व दर्द निवारक दवाएँ दी जाती हैं। ये समस्या किसी भी उम्र में हो सकती है, लेकिन बच्चों में ज़्यादा होती है। यदि एक साल में चार से छः बार से ज़्यादा संक्रमण हो तो टॉन्सिल निकाल देते हैं। टॉन्सिल का एक ओर का आकार बढ़ जाए या इनका आकार बढ़ने के कारण निगलने में परेशानी हो रही हो, टॉन्सिल में मवाद निकालने के कारण डेढ़ माह में वापस से संक्रमण हो। टॉन्सिल निकालने से क्या होता है, जैसे यदि टॉन्सिल ज़्यादा परेशानी दे रहे हैं तो ही उन्हें निकाला जाता है। इसको निकालने से शरीर पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता। हमारे गले में दो टॉन्सिल होते हैं। वैसे टॉन्सिल के महज आकार में थोड़े बढ़ने को ही असामान्य नहीं माना जाता, जब तक कि ये खाने या सांस लेने में रुकावट पैदा करने न लगने लगे। यदि एक तरफ के टॉन्सिल का आकार अत्यधिक बढ़ रहा है तो इसकी अनदेखी न करें, ये कैंसर का लक्षण भी हो सकता है।
गला हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है। इसका महत्व इसी बात से स्पष्ट है कि शरीर के भीतर पहुँचने वाले खाद्य पदार्थ तथा हवा पानी के प्रवेश का दायित्व इसी पर है। इसी महत्वपूर्ण कार्य को निभाने के कारण यही हिस्सा हमारे द्वारा ग्रहण किए जाने वाले भोजन, जल तथा वायु में उपस्थित किसी भी जहरीले तत्व से सबसे पहले प्रभावित होता है। नाक और कान भी इससे अछूते नहीं रहते। हालाँकि बाहरी रूप से देखने से हमारे नाक, गला व कान अलग अलग दिखाई देते हैं, परंतु गले के भीतर जाकर इन तीनों अंगों की कोशिकाएँ आपस में मिल जाती हैं। इस कारण इन तीनों अंगों में से किसी भी अंग में किसी प्रकार का संक्रमण हो जाता है तो उसका प्रभाव तीनों अंगों पर पड़ता है। इस कारण जरूरी है कि कोई भी संक्रमण होते ही जल्दी से उसका उपचार किया जाए। टॉन्सिल की समस्या का कारण किसी भी प्रकार का प्रदूषण या इन्फेक्शन हो सकता है, जो हमारे शरीर में मुख व नाक से प्रवेश कर रहा हो। ये प्रदूषण या इन्फेक्शन वायरल या बैक्टीरियल किसी भी प्रकार के प्रदूषक से दूषित हवा सांस के माध्यम से जब शरीर में प्रवेश कर जाती है तो यह तुरंत समस्या पैदा कर सकती है। ऐसे स्थान जहाँ के वातावरण में बदबू, सीलन तथा अन्य किसी रासायनिक तत्व का समावेश हो, ऐसे स्थानों में वायु के द्वारा निरंतर जहरीले तत्वों के संपर्क में आने के कारण टॉन्सिल रोग की समस्या खड़ी हो सकती है। बच्चों में इस रोग के ज़्यादा मामले दृष्टिगत होते हैं क्योंकि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है। ऐसा नहीं कि बड़ी उम्र के लोग इससे ग्रसित नहीं हो सकते हैं, उनमें भी यह समस्या देखी जा सकती है। इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि बच्चों को संतुलित भोजन दिया जाए ताकि उनके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत हो। सबसे ज़रूरी तो यह है कि टॉन्सिल के लक्षण दिखते ही तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। डॉक्टर द्वारा दिए गए दवाई के कोर्स को पूरा करना चाहिए। अक्सर लोग थोड़ा सा आराम मिलते ही दवाई बंद कर देते हैं, परंतु ऐसा करना रोग को और अधिक उग्र करना बना देता है। इस रोग के दौरान रोगी को खाना पानी निगलने में तकलीफ होती है। ऐसे में बहुत से लोग कम खाते हैं, यह ठीक नहीं है। रोगी के शरीर की आवश्यकताओं की पूर्ति नरम या तरल खाद्य पदार्थ देकर की जानी चाहिए। इससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बनी रहती है। आयुर्वेद के अनुसार टॉन्सिल्स की बीमारी अस्वस्थ खान पान के कारण होती है। यह मुख्यतः कफ दोष के कारण होती है। टॉन्सिल के इलाज के लिए आप घरेलू उपचार कर सकते हैं, लेकिन अगर समस्या एक या दो दिन में ठीक ना हो तब जाकर डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। टॉन्सिलाइटिस में सही उपचार व खान पान से बीमारी एक हफ्ते में ठीक हो जाती है, लेकिन अगर बुखार एक हफ्ते से ज़्यादा बना रहे और दर्द लगातार बढ़ता जाए तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। यह किसी गंभीर रोग का लक्षण भी हो सकता है।
टॉन्सिल के लिए आयुर्वेदिक उपचार के दौरान ये परहेज करना ज़रूरी है, जैसे कफवर्धक पदार्थों जैसे दही, ठंडा दूध, ठंडा पानी, आइसक्रीम, चावल का सेवन बिल्कुल ना करें। साथ ही बासी भोजन, जंक फ़ूड का सेवन ना करें, तला भुना एवं अधिक मसालेदार भोजन ना करें और ठंडी चीज़ें जैसे दही, आइसक्रीम, ठंडे पानी का सेवन बिल्कुल ना करें और जंक फ़ूड, तली भुनी मसालेदार चीज़ों का सेवन बिल्कुल ना करें। खाने को फ्रिज में रखने के बाद बार बार गर्म ना करें। ऐसा करने से खाने के पोषक तत्व कम हो जाते हैं। इससे व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर पड़ जाती है। तुलसी और शहद से टॉन्सिल का उपचार कर सकते हैं। एक गिलास दूध में चार से छः तुलसी के पत्ते उबाल लें। गुनगुना होने पर आधा चम्मच शहद मिलाकर सेवन करें। इसके साथ ही प्याज के रस को गुनगुने पानी में मिलाकर गरारा करें। टॉन्सिल में यह बहुत लाभ पहुंचाता है। इसके अलावा छः से सात ग्राम मेथी के बीजों को एक लीटर पानी में गर्म करें। इससे दिन में तीन बार गरारा करें। यह टॉन्सिल में लाभदायक होता है। और पानी में चार से पाँच लहसुन डालकर उबाल लें। इस पानी से गरारा करें। यह सूजन और जलन में आराम दिलाता है। इसके साथ ही फिटकरी के पाउडर को पानी में उबालकर गरारा करें। यह टॉन्सिल की परेशानी को कम कर आपको आराम पहुंचाता है। इसके अलावा गर्म दूध में एक चुटकी हल्दी डालकर रात में सोने से पहले सेवन करें। हल्दी का सेवन टॉन्सिल के साथ साथ कई रोगों को ठीक करने में मदद करता है। और टॉन्सिल के घरेलू इलाज के लिए अदरक का भी प्रयोग कर सकते हैं। अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर चाटने से सूजन तथा दर्द से आराम मिलता है। साथ ही नमक के पानी से गरारा करें, इससे सूजन कम होती है और टॉन्सिल को घर पर ही ठीक करने का बहुत ही आसान उपाय है। इसके अलावा एक चम्मच शहद में नींबू के रस की दो से तीन बूंद मिलाकर बच्चे को दिन में तीन बार सेवन कराएँ और गर्म पानी में नींबू का रस और ताज़ा अदरक पीस कर मिलाएँ। इस पानी से हर तीस मिनट में गरारा करें। गर्म पानी में नींबू का रस, चुटकी भर नमक तथा काली मिर्च मिलाकर गरारा करें। तो इस तरह से फ्रेंड स्वास्थ्य और tonsils से जुड़ी इतनी ही बातें और बातें हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके।